हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल basic knowledge में। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आपसे मस्त है, स्वस्थ है, पढ़ाई बहुत ही जबरदस्त कर रहे हैं। दोस्तों आप लोग यहाँ पर एग्जाम के रिगार्डिंग एक बहुत ही बड़ी नोटिस आ रही है। जी हाँ दोस्तों, आप लोग यहाँ देख सकते हो, पहले दिन गणित पेपर की परीक्षा मूल्यांकन 21 से 25 और रिजल्ट 30 तक। जी हाँ, क्या ही अपडेट पूरा डिटेल बताऊंगा। उससे पहले दोस्तों आप लोग यहाँ पर एक नोटिस देखिए, कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को दिखाया था कि कक्षा 1 से 7 के विद्यार्थियों के लिए वार्षिक मूल्यांकन दिनांक 6 जून से 15 जून तक तथा कक्षा 8, 9 एवं ग्यारह ग्यारहवीं के विद्यार्थियों की सेकंड टर्म की परीक्षा दिनांक 16 से 30 जून तक प्रस्तावित है। दोस्तों आप लोग यहाँ देख सकते हो कि जिस प्रकार कक्षा पहली से सातवीं का एग्जाम जो है 6 से 15 जून के बीच होगा, उसके बाद 16 से 30 जून के बीच आप लोग का आठवीं, नौवीं, ग्यारहवीं का एग्जाम होगा। इसी बीच दोस्तों आप लोग बता दें यहाँ पर रूटीन भी जारी कर दिया गया है, एग्जाम प्रोग्राम यानी एग्जाम शेड्यूल भी जारी कर दिया गया, आप लोग यहाँ देख सकते हो। ठीक है, एग्जाम शेड्यूल भी आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, ये देखिए एग्जाम शेड्यूल है। दोस्तों आप लोगों को पता है कि कक्षा पहली से लेकर सातवीं का एग्जाम पहले है, तो उन लोगों का अभी हाल ही में एग्जाम शेड्यूल जारी कर दिया गया है और अगले एक दो दिनों में दोस्तों आप लोगों का भी शेड्यूल जारी कर दिया जाए। यहाँ देख सकते हो क्या लिखा है कि पहले दिन गणित पेपर की परीक्षा मूल्यांकन 21 से 25 और रिजल्ट 30 जून तक। ठीक है, मतलब आप लोग का जो पहला दिन में होगा वो गणित का एग्जाम होगा, मूल्यांकन 21 से 25 के बीच हो जाएगा और 30 तक रिजल्ट आ जाएगा। दोस्तों यहाँ ये देखिए, राज्य के सरकारी स्कूलों में सातवीं तक की परीक्षा 6 से 15 जून तक होगी। पहले दिन गणित की परीक्षा होगी, कक्षा 1 और 2 के बच्चों की मौखिक परीक्षा होगी। दोस्तों जिस प्रकार कहा गया था कि आप लोगों का कक्षा पहली से सातवीं का एग्जाम एक छः से पंद्रह जून तक होगी, उसी प्रकार यहाँ पर उन लोगों का देखिए 6 तारीख से एग्जाम स्टार्ट है और उसके लिए शेड्यूल भी जारी कर दिया गया। अभी मैं शेड्यूल भी आप लोगों को दिखाऊंगा। ठीक है, उसी प्रकार सेम जिस प्रकार आप लोग कहा गया है कक्षा आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं का एग्जाम जो आप लोग का सोलह जून से होने वाला है, किसी भी शर्त में वो और पीछे नहीं होने वाला है। अगले एक दो दिनों में आप लोगों का भी शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा, जैसे इन लोगों का भी जारी हुआ है। वीडियो पूरा देखिए, हर एक चीज समझ में आ जाएगा आप लोगों का। और हाँ, जितने सब आपके दोस्त हैं उनको जरूर शेयर कर दीजिए। और ये एग्जाम शेड्यूल जो आप लोगों को हम Telegram group में सेंड कर देंगे, डिस्क्रिप्शन उसका लिंक है, ज्वाइन हो जाइए, वहां से मिल जाएगा। और हाँ, अभी तक आप लोग मुझसे इंस्टाग्राम में नहीं जुड़े तो डिस्क्रिप्शन उसका भी लिंक दिया है, जल्दी से ज्वाइन हो जाइए, बहुत सारे बच्चे जुड़ चुके हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि इन बच्चों के लिए क्षेत्रीय भाषा में उत्तर देने के लिए छूट होगी। झारखंड शिक्षा परियोजना के प्रशासनिक पदाधिकारी जयंत कुमार मिश्र ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों और जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों को इस संबंध में आवश्यक कार्रवाई करने का निर्देश भेजा है। ठीक है, और पहले भाग में वस्तुनिष्ठ सवाल होंगे जबकि दूसरे भाग में सब्जेक्टिव प्रश्न पूछेंगे। दोस्तों आप लोग ध्यान से सुनिए, आप लोग का जो भी छोटे भाई बहन होगा क्लास 1 से 7 तक जो पढ़ते हैं, ठीक है, उन लोगों का जो पहले एग्जाम होगा वो आप लोगों का क्या होगा, पहले भाग में वस्तुनिष्ठ यानी कि ऑब्जेक्टिव होगा, फिर दूसरा पाली में होगा वो सब्जेक्टिव प्रश्न पूछेंगे। जिस प्रकार आप लोगों का एग्जाम हो रहा है सेम टू सेम उसी प्रकार का होगा। मैट्रिक एग्जाम जैसे हुआ था एक दिन में सारा, उसी प्रकार इन लोगों का भी एग्जाम होगा। ठीक है, और यहाँ पर देखिए क्या है दोस्तों आप लोगों का, हाँ चलिए शेड्यूल आप लोगों को हम दिखा देते हैं एग्जाम का, ठीक है। और दोस्तों आप लोगों का भी एग्जाम शेड्यूल अगले चार पाँच दिनों में मतलब जारी हो ही जाएगा। जिस प्रकार इन लोगों का एग्जाम शुरू हो रहा है छः जून से, ठीक है, तो उससे पहले लगभग एक से डेढ़ डेढ़ सप्ताह पहले इन लोगों का रूटीन जारी हो गया। उसी प्रकार आप लोग अभी एग्जाम से दस दिन पहले मतलब कह सकते हो कि पाँच तारीख तक आप लोगों का भी एग्जाम शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। तो इसलिए आप लोग पढ़ते रहिए। और सबसे बड़ी चीज़ मॉडल पेपर को सॉल्व कर लीजिए, एक एक चीज़ का सॉल्यूशन दोस्तों आप लोग हमारे चैनल पर मिल जाएगा। ये वीडियो अपलोड हो रहा है, ठीक है, पर डे आप लोगों का मॉडल पर अपलोड हो रहा है। अलग अलग प्लेलिस्ट पर हैं, क्लास 9th का, 11th का, 8 का तो अभी आप लोगों का मॉडल पर जारी हुआ नहीं है, ठीक है, उसका भी जैसे जारी होता है आप लोगों को वीडियो बना देंगे या फिर स्पेशल वीडियो उसका भी आएगा, ठीक है। तो बस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को देखिए। दिए यहाँ पर एग्जाम के बारे में क्या लिखा हुआ है कि छह जून को जैसे बताइए गणित का एग्जाम है, कक्षा वन का भी गणित है, गणित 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 गणित, मतलब एक से लेकर सातवीं तक का। पहले दिन कौन सा एग्जाम है, गणित का एग्जाम है। छह के बाद सात तारीख को छुट्टी रहेगा। आठ जून को फिर से एग्जाम है दोस्तों, यहाँ पर कक्षा सिक्स और सेवन का गणित का एग्जाम है, ठीक है। इस पर आप लोग ये सारा शेड्यूल देख सकते हो एग्जाम का, जो भी यहाँ पर शेड्यूल जारी किया गया एग्जाम के लिए। और ये एग्जाम का शेड्यूल दोस्तों मैं आप लोगों को Telegram group में सेंड कर दूंगा। दस तारीख को देख सकते हो, दस जून को यहाँ पर इंग्लिश है, ठीक है, सभी क्लास का इंग्लिश है। ग्यारह तारीख को संस्कृत है सभी क्लास के लिए। तेरह तारीख, बारह तारीख को छुट्टी है। तेरह तारीख को आप लोगों को हिंदी, उर्दू, बंगला, उड़िया जो भी आप लोगों का भाषा है लिए हैं वो सब्जेक्ट का एग्जाम होगा यहाँ पर। और अंतिम दिन यानी कि पंद्रह जून को यहाँ पर पर्यावरण अध्ययन का एग्जाम होने वाला है। और क्लास सिक्स और सेवेंथ के लिए यहाँ पर सामाजिक विज्ञान का, समाज अध्ययन का एग्जाम होने वाला है। देखिए परीक्षा पूर्व आठ से ग्यारह पंद्रह बजे तक आयोजित होगी, ठीक है, मतलब पूर्वाह्न मतलब सुबह में, सुबह आठ बजे से लेकर सुबह ग्यारह तक आयोजित होगी, जिसमें यूनिट एक आठ से साढ़े नौ बजे तक होगा, डेढ़ घंटे का, तथा पंद्रह मिनट पश्चात फिर से यूनिट दो होगा जो कि नौ पैंतालीस से ग्यारह पंद्रह तक, ये भी डेढ़ घंटे का लगभग आप लोग एग्जाम होने वाला है, ठीक है। आगे तो क्या है कि दोनों यूनिट में कुल चालीस चालीस अंक होंगे, बीस अंक आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर दिया जाएगा। इस प्रकार प्रत्येक विषय में कुल एक सौ अंक होंगे। वार्षिक परीक्षा 2022 का परिणाम सभी प्राप्तांक को जोड़कर घोषित किया जाएगा, यानी जो 80 नंबर का एग्जाम होगा प्लस जो 20 नंबर का आप लोगों का इंटरनल असेसमेंट मिलेगा वो सभी को जोड़कर रिजल्ट जारी किया जाएगा। यूनिट एक एवं यूनिट दो हेतु सभी विषयों के प्रश्न पत्र जेसीईआरटी द्वारा जेईपीसी को उपलब्ध कराया जाएगा तथा सीडी अथवा पेन ड्राइव में जिलों को गोपनीयता बरतते हुए उपलब्ध कराया जाएगा। इसकी तिथि शीघ्र ही जेसीईआरटी से प्रश्न पत्र प्राप्त होते ही आपको सूचित की जाएगी। सूचना प्राप्त होते ही निर्धारित तिथि को जिला के द्वारा प्राधिकृत कर्मी राज्य मुख्यालय में प्राप्त कर सकेंगे। दोस्तों ये आप लोगों का जो क्वेश्चन आएगा आप लोगों का जारी कर दिया जाएगा गोपनीयता से। तो आप सभी शिक्षक के पास एक क्वेश्चन पहुंचा, उससे पहले किसी को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आप लोगों का ये काफ़ी बड़ा नोटिस यहाँ देख सकते हो। और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट देखिए क्या लिखा है कि हाँ, यूनिट एक वस्तुनिष्ठ होगा जबकि यूनिट दो व्यक्तिपरक यानी कि सब्जेक्टिव होगा, ठीक है। यूनिट एक की प्रश्न पत्र में ही विद्यार्थियों को सही विकल्प चुनते हुए उत्तर देना है। ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर आप लोगों का यूनिट एक में प्रश्न पत्र में ही जो क्वेश्चन पेपर आएगा उसी में विद्यार्थियों को सही विकल्प चुनते हुए उत्तर देना है तथा निर्धारित समय पश्चात इस प्रश्न पत्र को शिक्षक मूल्यांकन हेतु जमा ले लेंगे। जबकि यूनिट दो में प्रश्न पत्र तथा उत्तर पुस्तिका अलग अलग होगी, जिसमें प्रश्न पत्र विद्यार्थी अपने साथ ले जा सकेंगे, जबकि उत्तर पुस्तिका मूल्यांकन हेतु जमा कर ली जाएगी, ठीक है। तो ये देखिए आगे क्या है, वार्षिक परीक्षा 2022 का आयोजन दिनांक 6 से 15 जून 2022 तक किया जाने का प्रस्ताव है। वार्षिक परीक्षा 2022 की समय सारणी निम्नवत प्रस्तावित है, ठीक है। तो आप लोग जो ऑब्जेक्टिव में एग्जाम होगा उसमें क्वेश्चन नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ जो सब्जेक्टिव एग्जाम होगा उसका क्वेश्चन आप लोग घर ले जा पाएंगे। तो सारे दोस्त जिस जितने भी आपके दोस्त हैं जो क्लास वन से लेकर सेवन तक पढ़ते हैं उनको जरूर शेयर कर दें, या फिर आप आठवीं, नौवीं या फिर ग्यारहवीं में पढ़ते हैं दोस्तों, आप लोगों का भी एग्जाम शेड्यूल अगले कुछ दिनों में जारी होने वाला है, तो चैनल पर बने रहिए। हर एक अपडेट आप लोगों को लगातार मिलती रहेगी चैनल के थ्रू से, ठीक है। जो भी जानकारी आती है, शेड्यूल आएगा तो मैं Telegram group में सेंड कर दूंगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आप लोगों को कराया जाएगा। बस आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, हाँ बच्चे पढ़ रहे हैं, ताकि मैं भी धुआंधार तरीके से आप लोग उस प्रकार वीडियो ला पाऊँ। तो बस तैयारी करते रहिए, वक्त काफ़ी कम है। आज दोस्तों आप लोगों को हो गया उनतीस तारीख, ठीक है, और आप लोगों का एग्जाम 16 जून से शुरू होने वाला है, आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं का। मतलब कितना दिन बचा हुआ है, और उधर पंद्रह दिन और इधर दो दिन, सत्रह दिन बचा हुआ है। और आप लोगों का जो एडमिट का एग्जाम शेड्यूल है दोस्तों, वो आप लोगों का लगभग पाँच जून तक जारी करने का पूरा पूरा संभावना है, ठीक है। और रहा बात एडमिट कार्ड का दोस्तों, तो एडमिट कार्ड आप लोगों को फिर से मिलेगा, ठीक है, नया एडमिट कार्ड मिलेगा आप लोगों को फिर से। एग्जाम सेंटर्स आप लोगों को वहीं पर होगा जहां पर पिछले बार एग्जाम हुआ था, ठीक है। इस पर स्पेशल वीडियो आएगा, चिंता मत कीजिए एग्जाम के लिए। और तो बस तैयारी करते रहिए। स्कूल में एग्जाम नहीं होगा और आप लोगों का कॉपी चेकिंग स्कूल स्तर पर नहीं होगा, बाहर में होगा। लेकिन हाँ, वन से लेकर जो सेवन तक पढ़ते हैं उन लोगों का जो कॉपी चेकिंग होगा स्कूल में ही होगा। तो ये सारा कुछ अपडेट्स है दोस्तों, और भी जैसे ही कुछ अपडेट आता है आप लोग एग्जाम के रिगार्डिंग आप लोगों को जल्द से जल्द बता दिया जाएगा। तो बस बने रहिए और पढ़ाई करते रहिए। कोई भी जानकारी चाहिए कमेंट सेक्शन खाली है, आप लोग कमेंट कर सकते हो, ठीक है। जल्दी से इंस्टाग्राम में नहीं जुड़े तो वहाँ भी जुड़ जाइए। चलिए, love you all, thank you, love you. अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।